Daily current news में अभी की खबर है चक्रवात डाना। हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी IMD ने बंगाल की खाड़ी के ऊपर चक्रवात डाना के बनने का पूर्वानुमान लगाया है। साथ ही IMD द्वारा चक्रवात डाना की 23 अक्टूबर तक ओडिशा और पश्चिम बंगाल को प्रभावित करने की उम्मीद जताई जा रही है। इसका नामकरण सऊदी अरब द्वारा किया गया है, जिसका अरबी भाषा में अर्थ उदारता या दान है। चक्रवात डाना बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनने वाला एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। चलिए अब जानते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात के बारे में। यह हिंसक तूफान होते हैं जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में महासागरों के ऊपर उत्पन्न होते हैं और तटीय क्षेत्रों की ओर बढ़ते हैं। साथ ही यह हिंसक हवाओं, बहुत भारी वर्षा और तूफानी लहरों के कारण बड़े पैमाने पर विनाश लाते हैं। यह विश्व की सबसे विनाशकारी प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। चक्रवात गर्म उष्णकटिबंधीय महासागरों पर उत्पन्न होते हैं और तीव्र होते हैं। चलिए अब जानते हैं चक्रवात के बारे में। यह कम दबाव वाले क्षेत्र के आसपास तेजी से अंदर की ओर हवा का संचार होता है। हवा उत्तरी गोलार्ध में वामावर्त दिशा में और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणावर्त दिशा में घूमती है। चक्रवातों के साथ आमतौर पर भयंकर तूफान और खराब मौसम भी आता है। इन्हें मुख्य रूप से दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, अतिरिक्त उष्णकटिबंधीय चक्रवात। बता दें कि चक्रवात शब्द ग्रीक शब्द साइक्लोस से लिया गया है, जिसका अर्थ है सांप की कुंडली। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, उष्णकटिबंधीय चक्रवात विश्व की सबसे विनाशकारी प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। दो, चक्रवात कम दबाव वाले क्षेत्र के आसपास तेजी से अंदर की ओर हवा का संचार होता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।